Hello friends, welcome to our YouTube channel Asan Raah for you.
ओम गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे 8 नवंबर को लगने जा रहे चंद्र ग्रहण का भारत के प्रमुख शहरों में समय क्या रहेगा और साथ ही जानेंगे इस दिन गर्भवती महिलाओं द्वारा किए जाने वाले कुछ कामों के बारे में। इसलिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें।
फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।
दोस्तों, ज्योतिष अनुसार साल 2022 का अंतिम चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को लगेगा। यह पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा जो अन्य देशों के साथ ही भारत में भी दिखाई देगा। साल का ये आखिरी चंद्र ग्रहण कार्तिक मास शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि यानी देव दिवाली पर लगेगा। चंद्र ग्रहण का सूतक काल ग्रहण के शुरू होने से 9 घंटे पहले लगेगा। तो आइए जानते हैं चंद्र ग्रहण किन किन शहरों में दिखने के साथ ही ग्रहण दिखने का समय क्या होगा और साथ ही जानेंगे ग्रहण शुरू होने से पहले गर्भवती महिलाओं को किस बात का खास ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले जान लेते हैं चंद्र ग्रहण और सूतक के समय के बारे में। दोस्तों, चंद्र ग्रहण 8 नवंबर मंगलवार को लगेगा। भारतीय समय अनुसार चंद्र ग्रहण 8 नवंबर की शाम 5:32 से शुरू होकर शाम 6:18 पर समाप्त होगा। चंद्र ग्रहण का सूतक करीब 9 घंटे पहले यानी सुबह 9:21 पर शुरू होकर 6:18 पर समाप्त हो जाएगा। आइए अब जान लेते हैं आपके शहर में चंद्र ग्रहण का समय क्या होगा। दिल्ली में शाम 5:28 पर, अमृतसर में शाम 5:32 पर, भोपाल में शाम 5:36 पर, शिमला में शाम 5:20 पर, कोलकाता में शाम 4:52 पर, पटना में शाम 5 बजे, देहरादून में शाम 5:22 पर, नोएडा में शाम 5:30 पर, लखनऊ में शाम 5:16 पर, जयपुर में शाम 5:37 पर, मुंबई में शाम 6:01 पर, रायपुर में शाम 5:21 पर, इंदौर में शाम 5:43 पर, उदयपुर में शाम 5:49 पर और गांधीनगर में शाम 5:55 पर। आइए अब जान लेते हैं इस दिन गर्भवती महिलाओं को कौन से काम करने चाहिए। दोस्तों, चंद्र ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए क्योंकि ग्रहण के दौरान वातावरण में नकारात्मक प्रभाव रहता है। गर्भवती महिलाएं चंद्र ग्रहण बिल्कुल भी न देखें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण से पहले और बाद में स्नान करना चाहिए। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को सोना नहीं चाहिए या फिर हाथ पैर मोड़ कर नहीं बैठना चाहिए। दोस्तों, ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को अपने साथ दुर्वा घास लेकर रखनी चाहिए। ग्रहण खत्म होने के बाद आप इसे जल में प्रवाहित कर दें। कोशिश करें कि ग्रहण के दौरान कुछ भी खाएं पिए नहीं और ग्रहण के दौरान लगातार मंत्र जाप करते रहें।